हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज की वीडियो में हम Nifty और bank nifty का वीकली एनालिसिस करेंगे। इसमें देखेंगे मार्केट का क्या ट्रेंड बन रहा है, मार्केट में क्या कोई बुलिश या बेरिश डाइवर्जेंस बन रहा है, या फिर आगे आने वाला जो वीक है उसमें मार्केट किस तरह से बिहेव कर सकता है और क्या चार्ट पे हमें टेक्निकल एनालिसिस के अकॉर्डिंग हमें क्या दिख रहा है कि मार्केट में आगे क्या हो सकता है। तो जो आ, मैं आपका वीकली एनालिसिस भी करूंगा और जो कल के लिए जो ट्रेड सेटअप होगा, मतलब मंडे के लिए जो ट्रेड सेटअप होगा वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा, इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस शेयर करूंगा। और आप पीछे की वीडियोज में जाके हमारे सपोर्ट रेजिस्टेंस को चेक कर सकते हो किस तरह से वो वर्क करता है। जो भी सपोर्ट रेजिस्टेंस प्रोवाइडेड होता है वो इंस्टीट्यूशनल लेवल के जो बायर्स और सेलर्स होते हैं उनकी पोजीशन को ट्रैक करके उससे बनाया जाता है, तो वो बहुत ही अच्छा वर्क करता है। और डेली मैं आपके लिए वीडियो लेके आता हूँ, तो इसलिए आप हमारे वीडियो को लाइक कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं Nifty के, ये बैंक nifty का चार्ट है, मैं Nifty पे लेके चलता हूँ और Nifty से स्टार्ट करते हैं। ये Nifty का डेली का चार्ट है। मैं यहाँ से इसको ठीक है, ये मैंने कर दिया, इसका आ, डेली का चार्ट ये लग गया। इसके बाद सबसे पहले हम देखते हैं कि आर एस आई क्या बोल रहा है। ठीक है, अगर मैं आर एस आई को देखूं तो आप देख पाओगे ये डेली का चार्ट है। इसको मैं थोड़ा सा और मोटा कर देता हूँ, इससे आपको देखने में आसानी रहे। ठीक है, तो यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, आर एस आई देखो यहाँ से ये बेरिश डाइवर्जेंस बना रहा है आर एस आई। अगर इसको आप देखोगे तो आर एस आई यहाँ से बेरिश डाइवर्जेंस बना रहा है। ठीक है, और मार्केट ये आर एस आई नीचे आ रहा है, मार्केट धीरे धीरे ऊपर की तरफ जा रहा है, राइट। तो ये चीज एक नोट करने वाली चीज है। और इसके बाद जो अभी जो आर एस आई का जो करंट पोजीशन है, उस पोजीशन में अगर आप इसको नोट करोगे तो ये साठ के रेजिस्टेंस पे है। ये देख पा रहे हो आप, आर एस आई साठ के रेजिस्टेंस पे है। और यहाँ पे जैसे मार्केट पंप कर रहा है, बट आर एस आई में उस तरह का पंप हमें देखने को मिल रहा है। Market almost all time high से थोड़ा सा ही नीचे है। हो सकता है मार्केट ऑल टाइम हाई को क्रॉस करे उसके बाद नीचे आए, लेकिन ये मार्केट में दिखा रहा है कि मार्केट के अंदर वीकनेस है। और अगर आप मिनट्स में चार्ट्स को देखोगे तो उसमें भी हमें प्राइस एक्शन जो है वो बेयरिश नजर आ रहा था। ये जो लाइंस आपको दिख रही है, मैं सपोर्ट रेजिस्टेंस प्रोवाइड करता हूँ इसलिए आपको दिख रहा है ये। और ये डेली की वीडियो सपोर्ट रेजिस्टेंस मैं प्रोवाइड करता हूँ, उसका सपोर्ट रेजिस्टेंस है ये। तो इसको भी हम जब शॉर्ट टाइम फ्रेम में देखेंगे तो ये हमें सही से ज़्यादा समझ आएगा। अभी के लिए मैं इसको तब तक के लिए हाइड कर देता हूँ। ठीक है, तो ये आर एस आई में हमारे पास ये बेरिश डाइवर्जेंस बन रहा है और market almost all time high पे जा चुका है। और आ, इसके बाद अगर मैं इसको शॉर्ट टाइम फ्रेम में देखूं, ठीक है, मैं फोर आवर का देखता हूं, इसमें देखो आप ये आ, अगर आपको डाइवर्जेंस देखना है, डाइवर्जेंस को समझना है तो आप ऐसे भी समझ सकते हो कि ये देखो, ये ये इसका टॉप है आर एस आई का, ये देखो ये आर एस आई का टॉप ऊपर जा रहा है मतलब आरएसआई हायर हाई बना रहा है बट प्राइस अभी तक उससे ऊपर जा नहीं पाया है। प्राइस हायर हाई नहीं बना रहा है, मतलब आरएसआई आगे चल रहा है, प्राइस पीछे चल रहा है। तो ये एक बेयरिश डाइवर्जेंस होता है कि आरएसआई आगे चल रहा है, प्राइस पीछे चल रहा है। और एक चीज और जो हिडन बेयरिश डाइवर्जेंस जिसको बोलते हैं वो भी होता है कि मार्केट जैसे ऊपर की तरफ जा रहा है, आरएसआई नीचे की तरफ जा रहा है, तो वो हिडन बेयरिश डाइवर्जेंस होता है। तो अगर लॉन्ग टाइम फ्रेम में जब हमने देखा तो हिडन बेयरिश डाइवर्जेंस दिख रहा था, और शॉर्ट टाइम फ्रेम में आ रहे हैं तो हमें प्लेन बेयरिश डाइवर्जेंस इसमें भी दिख रहा है। और इससे भी अगर हम शॉर्ट टाइम में चले, जैसे डेली का डेली एनालिसिस में जब हम पंद्रह मिनट का चार्ट देखते हैं, इसको मैं पहले सही कर लेता हूँ, ठीक है। तो इसके लिए कल के लिए जो हमारा ट्रेड प्लान होगा वो क्या रहेगा, आपको सबसे इंपॉर्टेंट जो सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस जो भी लेवल आप बोलते हो बाईस हजार इकतालीस का रहेगा। अगर कल मार्केट इसके नीचे ट्रेड करता है, इसके नीचे ही ट्रेड करने लगता है, तो मार्केट में एक फॉल आने के चांसेस रहेंगे। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है तो। अगर गैप डाउन ओपन होता है तो हो सकता है मार्केट इसको रिटेस्ट करने के लिए वापस आए। मेरे कहने का ये मतलब है कि अगर मार्केट नीचे ओपन होता है तो हो सकता है एक बार इसको रिटेस्ट करने आए और यहाँ से वापस गिरे, ठीक है। या फिर अगर फ्लैट ओपन होता है तो जब तक मार्केट इसके ऊपर जाके सपोर्ट नहीं बनाता है तब तक हमें सी साइड की एंट्री नहीं लेनी चाहिए। ये नहीं होता है, जैसे देखो मार्केट में क्या होता है कि अगर कुछ भी बन रहा है तो जरूरी नहीं कि वो तुरंत प्ले आउट कर जाए। हो सकता है कि मार्केट और लोगों को ट्रैप करने के लिए पहले यहाँ से एक बार इस तरह से ऊपर जाए और फिर यहाँ से नीचे गिर जाए, क्योंकि जिस तरह का सिनेरियो इसमें बन रहा है मार्केट में ग्रीड बहुत ज्यादा है और बहुत ज्यादा लोग बुलिश ही बुलिश होते जा रहे हैं, तो मार्केट के गिरने के चांसेस तो बढ़ रहे हैं। बट ये कब गिरेगा इसकी गारंटी अभी नहीं है, ठीक है। तो ये मैं वीकली एनालिसिस वीडियो बना रहा हूँ तो ये अगले वीक में कभी भी हो सकता है, मंडे हो सकता है, ट्यूसडे हो सकता है। तो उस केस में आपको क्या करना है, अपने सी साइड की जो एंट्री है उसको देख समझ के और प्रॉपर स्टॉप लॉस के साथ ही उसमें एंट्री लेनी है। ये मेरी तरफ से आपके लिए सजेशन रहेगा। और अगर हम जैसे ये इसके नीचे जो हमारा सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस है वो आप इन सबको नोट डाउन कर सकते हो, और ये किस तरह से वर्क कर रहा है इसको अगर आप देखोगे, ये आप देख पा रहे हो, देखो ये ऑलरेडी प्रोवाइडेड सपोर्ट था, इसके ऊपर मार्केट गया, यहाँ पे सपोर्ट बनाया, ऊपर गया, ऊपर गया, फिर जब नीचे डाउन आया तो फिर इसी सपोर्ट पे इसको सपोर्ट बना के फिर ऊपर की तरफ निकला। और जब ये वाला जो हमारा सपोर्ट था मतलब रेजिस्टेंस था, इसको जब मार्केट ने ब्रेक किया तो फिर इसके इसके पास आया ही नहीं। लास्ट डे में मार्केट पूरी तरह से साइडवेज रह गया और हमारे ट्रेडिंग पॉइंट पे आया ही नहीं मार्केट, है ना। तो जब जब ऐसा दिन होता है तो हमें ट्रेड को अवॉइड कर देना चाहिए। अब देख पा रहे हो कि इसमें पैसा अगर किसी का बना भी होगा तो बाय लक ही बना होगा, अदरवाइज ये पैसा नहीं बन पा रहा था, ठीक है। और यहाँ पे जो मैं बोल रहा था कि एक बेयरिश चीजें दिख रही हैं, आप इसको फाइव मिनट में इसको कैंडल को करो, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। सॉरी ये इसको मैं हटा दे रहा हूँ, ठीक है। ये पांच मिनट का चार्ट है और इसमें आप देख पा रहे हो ट्रिपल टॉप बन रहा है, एक टॉप, दो टॉप, तीन टॉप, ये एक टॉप, दो टॉप, तीन टॉप, ये तीन टॉप बन रहा है। और इसी टाइम पे अगर आप आर एस आई को देखोगे तो आर एस आई टॉप नहीं बना रहा है, आर एस आई नीचे की तरफ जा रहा है, ठीक है। तो आर एस आई हो सकता है कल ये पाँच मिनट वाले कैंडल में भी ये पचास से रिजेक्शन लेके सीधा नीचे को निकल जाए, या फिर गैप डाउन ही खुले मार्केट, तो उस केस में तो फिर एक छोटा सा पंप आके फिर डंप आने के चांसेस रहेंगे। गैप डाउन के केस में यही होता है कि हो सकता है एक पंप आए जिसमें लोगों को ट्रैप करे कि यस मार्केट फिर से मैं फिर से ऊपर जा रहा हूँ, और जब बहुत सारे लोग ट्रैप हो जाए तो वो फिर वो नीचे गिर जाएगा, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान में रखना है। यहाँ भी देखो पांच मिनट में भी बेयरिश है, प्राइस एक्शन भी बेयरिश है और आर एस आई भी बेयरिश है। तो ये सारी चीजें हमें इंडिकेट कर रही है कि लॉन्ग टाइम फ्रेम में मार्केट में इतनी स्ट्रेंथ नहीं है। तो ये एक अलर्ट टाइप का सिचुएशन है। अगर आप नॉर्मली भी इन्वेस्ट करते हो तो इस टाइम पे प्रॉफिट बुकिंग करने का सबसे बढ़िया टाइम है। इसके बाद हो सकता है आपको मौका ना मिले, फिर मार्केट गिर जाएगा। अगर आप प्रॉफिट बुकिंग अभी कर लेते हो तो फिर आप थोड़े दिनों बाद जब प्राइस डाउन रहेगा तो उसमें आप परचेज वापस से कर सकते हो। ऐसा नहीं कि मार्केट गिरेगा तो फिर गिर के खत्म ही हो जाएगा, वैसा कुछ नहीं होने वाला है। मार्केट करेक्शन लेगा, ठीक है। और अगर लेना है उसको तो ये बहुत सही पोजीशन बन रहा है। अगर यहाँ से करेक्शन नहीं लेता है तो मार्केट बहुत ऊपर जा भी सकता है। मैं ये नहीं बोल रहा कि मार्केट गिर ही जाएगा, लेकिन करेक्शन लेने के पूरे मूड में है मार्केट, तो हमें उस चीज को समझना चाहिए। और डेली एनालिसिस के लिए जो हमारा ये सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस है, ये जो हमारा लेवल है, इसको आपको जरूर से ध्यान में रखना है। और हमारे telegram Group को ज्वाइन कर लेना आपको, जिसमें मैं आपको डेली कॉल्स वगैरह प्रोवाइड करता हूँ। जो भी अपडेट होता है रनिंग मार्केट में वो मैं वहाँ पे प्रोवाइड करता हूँ। तो वो मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में भी डाल दूंगा, वहाँ से आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। फ्री है, उसमें कोई चार्जेस नहीं है, ठीक है। इसके नीचे का जो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस है इसको आप मार्क करके रखना और प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग इस पर ट्रेड करना। मेरे मैं अगर उस समय अवेलेबल रहूंगा तो मैं जरूर से वहाँ पे आपको गाइड करूंगा telegram Group पे, ठीक है। तो अब चलते हैं बैंक निफ्टी पे। बैंक निफ्टी क्या कर रहा है? बैंक निफ्टी में देख पा रहे होगे आप कि ये एक डब्लू पैटर्न इसने बनाया है। ये अगर आप देख पाओ, ये डब्लू पैटर्न बैंक निफ्टी में बन चुका है, ठीक है। तो अगर जो इसका जो ऊपर वाला एरिया है छियालीस छह सौ बत्तीस, ये इसका एक तरह से नेक समझ लो। अगर आप इसको उल्टा करोगे तो ये डबल टॉप की तरह आपको दिखेगा और इसका ये नेक हो जाएगा। अगर ये ब्रेक होता है, अगर मार्केट कल के दिन में इसके ऊपर अगर ट्रेड करता है, यहाँ पे रुक के फिर ऊपर की तरफ निकलता है, तो हमें एक अपसाइड मोमेंट देखने को मिल सकता है, बट उसके चांसेज कम लग रहे हैं। अगर वो होता भी है तो बहुत ज्यादा बड़ा जो बोलते हैं पंप, वो नहीं आने वाला है, क्योंकि मार्केट वीक हो चुका है। अगर आप देखोगे इस समय भी, अगर हम इसके आर एस आई के डाइवर्जेंस को देखें तो इसमें आपको दिखेगा कि ये देखो, ये वाला टॉप देखो, आर एस आई का ये वाला टॉप देखो नीचे वाला, और ये देखो ये ऊपर की तरफ जा रहा है, ठीक है, और इसको अगर आप देखोगे तो ये नीचे की तरफ आ रहा है। तो R S I higher high बना रहा है और प्राइस जो है वो लोअर हाई बना रहा है, तो ये इंडिकेट कर रहा है एक बेयरिश डाइवर्जेंस को, ठीक है। तो यहाँ भी बेयरिश डाइवर्जेंस बन रहा है, Nifty में भी बन रहा है, तो हर जगह बेयरिश डाइवर्जेंस बन रहा है। तो जो ट्रेडर होंगे वो यहाँ पे फियर में निकल सकते हैं और उस केस में हमारा लॉस हो सकता है। तो इसलिए हमें पहले से एग्जिट प्लान करके रखना चाहिए और मार्केट में हमें रेडी रहना चाहिए फॉल के लिए। ये हो सकता है कि मार्केट एक बार सडन यहाँ से पंप करे और ऊपर सस्टेन ना करके, सॉरी ऊपर यहाँ पे सस्टेन ना करे और फिर से नीचे की तरफ निकल जाए, ऐसे एक ट्रैप करने के लिए यहाँ से मार्केट ऐसे ऊपर निकले और फिर वापस से नीचे आ जाए। तो इसमें जो लोग फंसेंगे उनके लिए मैं यही सजेस्ट करूंगा कि अगर मार्केट ऊपर निकल के नीचे आता है तो उस केस में आपका जो भी लॉस हो उसको जल्दी से कट करने का ट्राई करना, उसको कैरी फॉरवर्ड मत करना, नहीं तो वो आपको बहुत बड़ा लॉस देके जा सकता है। और अगर हम इसका शॉर्ट टाइम फ्रेम में देखें, अगर मैं इसको पंद्रह मिनट में देखता हूँ तो आपको ये चीज़ें और साफ दिखेंगी। मार्केट मैं इसको पाँच मिनट कर देता हूँ, ठीक है, जिसमें हम ट्रेड करते हैं मेनली, ठीक है। तो ये वाला देखो, ये जो सपोर्ट का एरिया था ये आपको ऑलरेडी प्रोवाइडेड था और ये बहुत ही ज़्यादा क्रूशियल हो चुका है अब, क्योंकि ये यहाँ से लेके यहाँ तक आप मान लो छियालीस हज़ार छः सौ तक, कि अगर ये इसके ऊपर मार्केट जब तक नहीं जाता है तब तक आपको बुलिश ट्रेड्स नहीं बनाने हैं। अगर मार्केट बहुत ज़्यादा गैप डाउन खुलता है तो उस केस में आपको एक बुलिश मोमेंटम मिलेगा, बट उसके चांसेस कम है। अगर गैप डाउन खुलता है तो एक बुलिश मोमेंटम मिलेगा, ठीक है, बट अगर फ्लैट होता है या फिर हल्का सा गैप डाउन ओपन होता है तो एक पंप के बाद डंप, पंप के बाद डंप आने के चांसेस बढ़ रहे हैं मार्केट के अंदर, ठीक है। ये आप देखो, अगर आप इसको प्राइस एक्शन वाइज देखोगे तो प्राइस एक्शन क्या बोलता है कि जब एक मार्केट हायर हाई बनाता है तो वो बुलिश होता है, जब लोअर लो बनाता है तो वो बेयरिश होता है। तो इसका एक हाई ये रहा, ठीक है, एक हाई ये रहा, सेकंड हाई, तो ये क्या है, लोअर हाई है, ठीक है, ये बन गया। उसके बाद मार्केट ने इस लोअर हाई को तोड़ने का भी ट्राई किया और यहाँ पे तोड़ नहीं पाया, ठीक है। दो चीज हो गया कंफर्म, एक लोअर हाई बना और मार्केट लोअर हाई को ब्रेक करने का ट्राई भी कर चुका है लेकिन वो ब्रेक कर नहीं पाया, ठीक है। और दूसरी चीज यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये एक लोअर लो कितने बन रहे, एक दो तीन, तीन लोअर लोज बन चुके हैं। अब मार्केट के लिए यहाँ पे अगर आप ट्रेंड लाइन अगर ऐसे ड्रॉ कर देते हो तो ये मार्केट का लिमिटेशन हो जाता है। तो छियालीस हजार चार सौ छियासठ के आसपास का जो एरिया है ये मार्केट के लिमिटेशन का काम करेगा। और अगर इसके ऊपर निकलता है तो जस्ट ऊपर हमारे पास एक और छियालीस हजार छह सौ का रेजिस्टेंस है। अगर मार्केट इसके ऊपर निकल के अगर सस्टेन कर जाता है, इधर अगर रुक जाता है, फिर ऊपर की तरफ निकलता है, तो उस केस में ये बेरिश डाइवर्जेंस जो है वो कैंसिल आउट हो जाएगा कि इस टाइम पे ये भी ऊपर आ जाएगा और यहाँ पे सस्टेन करेगा और फिर ऊपर की तरफ निकलेगा, तो ये पीछे वाला बेरिश डाइवर्जेंस कैंसिल आउट हो जाएगा। तो कैंसिल होने के भी कंडीशन होते हैं, हमेशा होते हैं, तो उसको भी हमें ध्यान में रखना है कि इसके ऊपर निकलता है तो फिर हमें बेरिश नहीं रहना है। लेकिन जब तक मार्केट इसके नीचे ट्रेड कर रहा है तो हमें बुलिश रहने की जरूरत नहीं है, हमें अपने आप को सेफ रखना है, तो हमें बेरिश रहना पड़ेगा। ये Nifty और bank nifty का अपडेट है मेरी तरफ से। अगर आपको अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और कमेंट में जरूर से डालना, इससे हमें मोटिवेशन मिलती है, जिससे कि मैं आपके लिए और भी वीडियोज लेके आता हूँ। और Nifty और bank nifty में भी हम दोनों में भी हमारे जो सपोर्ट रेजिस्टेंस है वो बहुत अच्छा वर्क करते हैं, तो उसको लेके आप ट्रेड कर सकते हो। अगर आप नीचे की तरफ जाके देखोगे, हमारे डेली वीडियो एनालिसिस को जाके देखोगे, उसको बैक ट्रैक करोगे तो आपको पता चलेगा किस तरह से हमारा सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस काम करता है। जैसा कि आप देख पा रहे होगे, मार्केट यहाँ से ऊपर की तरफ आ, मतलब इसको ब्रेक किया, फिर ऊपर जाके यहाँ पे सपोर्ट बनाया, सपोर्ट बना के ऊपर निकला, तो फिर ये हमारे रेजिस्टेंस पे आके रुका। यहाँ से फिर जब ये करेक्शन लिया तो हमारे सपोर्ट पे आके रुका, फिर जब ऊपर की तरफ गया और इसको ब्रेक किया तो फिर वापस जब आया तो हमारे सपोर्ट पे आके बंद हुआ। फिर जब नीचे की तरफ क्लोज हुआ, मतलब नीचे की तरफ ओपन हुआ, तो एक पंप, एक सडन डंप आया जो हमारे सपोर्ट के आसपास से एक ऊपर गया और ऊपर जाने के बाद वापस से हमारे सपोर्ट को रिटेस्ट किया यहाँ पे और फिर ऊपर की तरफ निकला और रेजिस्टेंस पे जाके रुका। फिर वहाँ पे एक प्राइस एक्शन बनाया, नीचे की तरफ आया, फिर ऊपर गया, यहाँ पे सपोर्ट बनाया और फिर ऊपर की तरफ निकल गया। तो हमारा जो सपोर्ट रेजिस्टेंस है वो बहुत अच्छा वर्क करता है, इसको लेके आप अच्छी ट्रेडिंग कर सकते हो, तो इसको जरूर से ध्यान में रखना। और जो भी आपके कमेंट हो, जो भी आपकी क्वेरीज हो, वो हमारे आप telegram Group में भी डाल सकते हो, कमेंट में भी डाल सकते हो, उसको रिजॉल्व करने की पूरी कोशिश की जाएगी। और जो भी आ, मैं आपको टेलीग्राम में जो आपको प्रोवाइड करता हूँ पॉइंट्स, वो मैं खुद फॉलो करता हूँ, जो भी मैं ट्रेड करता हूँ वो मैं वहाँ पे अपडेट करता हूँ। तो ये हमारा आज के लिए अपडेट है मंडे के लिए ट्रेड के लिए। और अभी क्योंकि इन सब में करेक्शन आने के चांसेज है, तो इसलिए मिड कैप Nifty की मंडे को एक्सपायरी है तो उसमें भी करेक्शन आने के चांसेज रहेंगे, इसलिए उसमें भी आपको बहुत ज़्यादा बेरिश नहीं होना, या फिर हो सके तो उसके ट्रेड को आप अवॉइड करो। अगर आपको बुलिश ट्रेड उसमें मिल रहा है तो उसको अवॉइड करने की कोशिश करो और अपने पैसे को सेफ रखो। Thanks for watching, do like, subscribe and share my videos.